Hello friend, welcome to our channel study material. आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेके आए हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि कोविड 19 vaccine के लिए आप registration kaise कर, करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद सर्च बार पे आ जाइए। सर्च बार पे C O W I N cowin dot G O V dot in पर क्लिक करें। आपको स्पेलिंग का ध्यान रखना है, C O W I N। इसके बाद आप सर्च कर लीजिए, जिसके बाद, जिसके बाद आपके पास एक ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा जिसमें registration sign in yourself yellow colour पर क्लिक कर लीजिए, जिसके बाद वो सर्च पर चले जाएगा। इसके बाद ये आपसे आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन मांगेगा। जो फर्स्ट है आपका मोबाइल नंबर, जिस मोबाइल नंबर आप यूज़ करते हैं उसे डालें ताकि ओटीपी भी उस पर ही सेंड किया जाए। तो आप अपना मोबाइल नंबर डाल लीजिए। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको एक ओटीपी सेंड होगा। जहाँ पे आप रेड लाइन देख रहे हैं वहाँ पे ओटीपी सेंड हो चुका है, तो उस ओटीपी को आप डाल लीजिए। ओटीपी डालना आपको सिर्फ तीन मिनट के अंदर कवर करना है। तो इसके बाद आपको registration करना पड़ेगा। तो हमारा पहले ही दो जनों का registration हो चुका है। तो यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे ऐड मेंबर लिखा होगा। तो ऐड मेंबर करने के बाद यहाँ पे जहाँ पे फ़ोन आईडी प्रूफ मांगा है वहाँ पे आप आधार कार्ड से लॉगिन करें, आप किसी और से भी लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर डालिए, जो आपका आधार कार्ड नंबर है। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद जो नीचे डिटेल मांग रहा है वो दे दीजिए। फर्स्ट में आपका ये नाम मांगेगा, अपना नाम दे दिए जो आपका आधार कार्ड पे है। इसके बाद जेंडर पूछा जाएगा, तो आप मेल फीमेल जो हैं आप वो डाल दीजिए। और उसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ मांगेगा, जिसमें ईयर आपको देना है कि आप किस ईयर में जन्म लिया है, तो वो डाल दीजिए। बस ध्यान रखें कि इसमें सिर्फ आप अपने फैमिली के चार ही लोगों का registration करा सकते हैं। ईयर डालने के बाद ऐड पर क्लिक कर लीजिए। तो देख सकते हैं ऊपर आपको मैसेज आ चुका है कि आपका registration सक्सेसफुल हो चुका है। तो आपको अगर अच्छी वीडियो, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक subscribe कीजिए। Thank you.